आज हम बनाएंगे बेसन से बहुत ही लाजवाब मिठाई। ये इंस्टेंट डिज़र्ट इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है और सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, क्योंकि बेसन की ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा सोंधी सोंधी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं ये लाजवाब सी मिठाई।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
सबसे पहले इस मिठाई को हमें जिस भी बर्तन में जमाना है उस बर्तन को ले लेते हैं। मैंने ये प्लास्टिक की कटोरियाँ ली है, दो तरीके की कटोरी लिया है, एक एकदम सिंपल, एक थोड़ी सी डिजाइन बनी है, ये लिया है। इसको थोड़ा सा तेल लगाकर चिकना कर लेंगे। आप चाहे तो डिस्पोजल के ग्लास भी ले सकते हैं, ग्लास में भी बना सकते हैं। और अगर आप कोई और भी शेप में बनाना चाहते हैं तो उस चीज़ में तेल लगाकर उसे चिकना कर लें। इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। कुछ कटोरी में हम पहले ड्राई फ्रूट्स डाल लेंगे और कुछ कटोरी में बाद में डालेंगे। तो दो तरीके से हम इसे बनाएंगे। थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ भी डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये सूखी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ आप घर में भी सुखा कर रख सकते हैं और जब भी कोई मिठाई बनाए उसमें यूज करें, बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है और बहुत ही सुंदर सी महक आती है। तो इसे आप यूज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप ना यूज करें, सिर्फ ड्राई फ्रूट्स ही डाल लें। ये काम हमें मिठाई बनाने के पहले ही कर लेना है, क्योंकि जब मिठाई को हम शेप देंगे तो गर्मा गर्म इसमें डालना रहेगा और उसे ठंडा होने के पहले ही इसमें हमें डालना है। तो इतना काम हमें पहले कर लेना है। अब हम कढ़ाई में घी डालेंगे। इस मिठाई को हमें घी में बनाना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसमें एक कटोरी के करीब बेसन डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा मिठाई बनानी है तो आप बेसन और ज़्यादा ले सकते हैं। तो बेसन को हमें एकदम लो फ्लेम पर भूनना है, बहुत ही धीमी आंच पर इसे भूनें। अगर हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो ये फटाफट से सुनहरा हो जाएगा और अच्छा सा सौंधापन नहीं आएगा। तो अगर आप चाहते हैं मिठाई एकदम सौंधी सौंधी सी बने तो इसे एकदम लो फ्लेम पर भूनें। बेसन अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगती है और बहुत ही अच्छा सा महकने लगता है। तो ये बेसन हल्का सा सुनहरा हो जाए तब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी एक कटोरी के करीब डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। चीनी को अच्छे से मिला लेना है। फिर इसमें हमें थोड़ा सा पानी डालना है ताकि ये चीनी मेल्ट हो सके और इसे फटाफट से चलाएंगे। गैस के फ्लेम को एकदम लो रखेंगे ताकि पानी जल्दी से ना सूखे। इसे हमें थोड़ी देर तक अच्छे से पकाना है ताकि चीनी अच्छे से पिघल जाए, इसमें अच्छे से मिल जाए, बेसन भी अच्छे से पक जाए। इसे हमें गाढ़ा होने तक पका लेना है। ये जब गाढ़ा हो जाए गैस को कर देंगे बंद और इसे फटाफट से हम कटोरी में डालेंगे। इससे पहले ये जम जाए उसके पहले इसे हमें कटोरी में डाल देना है और इस तरीके से इसे सेट करना है। तो हाथ से थोड़ा सा हिलाएंगे तो ये एकदम बढ़िया सा सेट हो जाएगा। दोनों ही कटोरी में हम डाल लेते हैं, जो एक डिजाइन वाली कटोरी लिया इसमें भी और इसे भी हाथ से इस तरीके से थपथपाएंगे तो ये अपना शेप ले लेगा। इस तरीके से सारी कटोरी में हम इसे जमा देंगे और इसके जमने के पहले फटाफट से इस कटोरी में हम डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स। जो हमने डिजाइन वाली कटोरी लिया है इसमें हमने पहले ड्राई फ्रूट्स नहीं डाला था तो इसमें हम ऊपर से डाल रहे हैं।
बादाम और काजू एकदम बारीक काट करके डालेंगे और थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल देंगे। इसे हाथ से थोड़ा सा हल्के हाथ से दबा देंगे, ये इसमें अच्छे से चिपक जाएगा और इसे ठंडा होने देते हैं। पाँच मिनट में एकदम बढ़िया सा ठंडा हो जाएगा, तब हम इसको निकालेंगे। बस हल्के हाथ से इस तरीके से प्रेस करेंगे, एकदम बढ़िया सी लाजवाब सी मिठाई बाहर निकल आएगी। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर सी बनी है और ये बहुत ही ज़्यादा सोंधी सोंधी सी, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनी है। एक बार इसे बना करके खाएंगे, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। ये इंस्टेंट डिज़र्ट आप किसी भी टाइम बना सकते हैं, जब मन करे फटाफट से। 10 मिनट लगते हैं और ये टेस्टी सी मिठाई बन करके तैयार हो जाती है। तो है ना एकदम लाजवाब सी मिठाई। आप भी इसे बना करके खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये टेस्टी सी मिठाई कितनी ज़्यादा टेस्टी लगी। जब भी आपको किसी को भी कुछ नया, कुछ अच्छा सा खिलाने का मन करे तो आप ये मिठाई ट्राई कर सकते हैं, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और वो आपसे ये टेस्टी सी रेसिपी ज़रूर पूछेगा कि आपने कैसे बनाई। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।